फटी एड़ियों पर जादू की तरह काम करेंगे ये दो घरेलू नुस्खे। आज हम आपकी फटी एड़ियों को ठीक करने के लिए ऐसे दो घरेलू नुस्खे बताने जा रहे हैं जो आपकी फटी एड़ियों से राहत दिला सकते हैं। तो आप देखते होंगे कि अक्सर आपका एड़ी फटा रहता है और आप उसकी इलाज के लिए कुछ नहीं पता होता और आप कहते कि इसी तरह रहेगा। तो आज मैं आपको दो घरेलू नुस्खे बताएंगे जो आपकी पूरी एड़ियों को, फटी हुई एड़ियों को एकदम मुलायम और ठीक कर देगा। तो चेहरा मुरझाया हुआ लगे तो हम कैसे परेशान होने लगते हैं। हम चाहते हैं कि हमारे हाथ भी सुंदर दिखे, लेकिन पैरों का ख्याल रखते हुए हम लापरवाही कर ही देते हैं। महीने में एक बार पेडिक्योर करवा कर हमें लगता है कि बस हो गया, इससे ज़्यादा क्या करना। बस पैरों की देखभाल ना करने के कारण वो फटते हैं और रूखे होने लगते हैं। पैर पहले धीरे धीरे फटने लगते हैं और फिर डीप क्रैक दिखने लगते हैं। या ना सिर्फ देखने में ख़राब लगते हैं बल्कि चलने में भी उनमें दर्द होता है। इन्हें मेडिकल टर्म में हील फिशर भी कहते हैं। अपने पैरों को थोड़ा और ध्यान देकर थोड़ा ज़्यादा पे, पेम्पर करके उनका इलाज करें। पैरों को धोने के बाद हमेशा उन्हें कोमल बनाए रखने के लिए दिन में कम से कम दो बार मॉइस्चराइज करें। ऐसे मॉइस्चराइज़र लगाएं जिनमें जिनमें सैलिसिलिक एसिड या अल्फा हाइड्रोक्सिक ड्रोक्सिक एसिड जैसे त्वचा को नरम करने वाले एजेंट होते हैं, जो डेड स्किन को हटाने में मदद कर सकते हैं। तो अपनी रूखी फटी एड़ियों को बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें। इन्हें इग्नोर करने से या बड़ी इन्फेक्शन में तब्दील हो सकता है, जिससे आपको चलने फिरने में ज़्यादा तकलीफ होगी। अगर आपकी समस्या गंभीर है तो डॉक्टर से संपर्क करें। लेकिन शुरुआती समय में आप कुछ घरेलू नुस्खों से इसका ख्याल रख सकते हैं और आप ठीक कर सकते हैं। आज हम आपको घी और मोमबत्ती वैक्स का एक ऐसा नुस्खा बताएंगे जिससे आपके पैर सॉफ्ट हो सकते हैं। आइए जानें इन आसान नुस्खों को बनाने और लगाने का आसान तरीका क्या है। पहला तरीका, मोम, सरसों और घी का नुस्खा। How do I fix my cracked heels. देसी घी की हीलिंग प्रॉपर्टी होती है और यह त्वचा को डीप नरिश करने में भी मदद करता है या ड्राई स्किन को सॉफ्ट बनाने में भी हेल्प करता है। वहीं मोम पैराफिन वैक्स या फिर नॉर्मल बॉडी हीट को ट्रैप करके ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाने में और त्वचा को सॉफ्ट करने में मदद करता है। क्या चाहिए? एक छोटी कटोरी मोम मोम के टुकड़े, एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल, दो बड़ा चम्मच घी। क्या करें? सबसे पहले मोम को अच्छी तरह से आप पिघला लें। अब इसे कटोरी में ट्रांसफ़र करें और उसमें घी और सरसों का तेल डालकर कुछ देर गर्म करें। इन चीज़ों को मिला लें और इन्हें हल्का गुनगुना कर लें। अपने पैरों को धोकर सुखा लें और मोम और घी के इस पेस्ट में कॉटन का कपड़ा डुबोकर अपने एड़ियों में लगाएं। इसके बाद कॉटन के मोजे पहनकर उन्हें हील होने दें। सुबह अपने पैरों को धोकर मॉइस्चराइजर लगाएं। इस घरेलू नुस्खे रोजाना सोने से पहले अपने पैरों में लगाएं। आप जल्द ही अच्छा परिणाम देखेंगे और आपका फटी एड़ी ठीक हो जाएंगे। दूसरी तरीका, मोम, हल्दी और घी का नुस्खा। ती, इन तीनों ही सामग्रियों में हीलिंग प्रॉपर्टी होती है जो आपकी एड़ियों को भरने में मदद करेगी। देसी घी और मोम अपनी त्वचा को कोमल बनाने में भी हेल्प करता है। वहीं जहाँ हल्दी किसी तरह के इन्फेक्शन को या चोट को भरने में हेल्प करती है। क्या चाहिए सामग्री? एक छोटा चम्मच कच्ची हल्दी कद्दूकस, दो बड़ा चम्मच घी, एक छोटी कटोरी मोम के टुकड़े। क्या करें? एक कटोरी में मोम के टुकड़े, कद्दूकस की हुई हल्दी और घी को डालकर गर्म करें। अपने पैरों की डेड स्किन को पहले प्यूमिक स्टोन से हटाएं और फिर धोकर सुखा लें। अब एक कॉटन कपड़े को मोम और हल्दी में डुबोकर अपने पैरों में लगाएं और मोजे पहन लें। सुबह अपने पैरों को धोकर मॉइस्चराइजर लगाएं। आप इस नुस्खे को सोने से पहले ज़रूर लगाएं और तुरंत कमाल देखें। फिर आपकी एड़ी फटी हुई फटी हुई एड़ी, आपका मुलायम एड़ी और देखने में आपका एड़ी बहुत सही हो जाएंगे। ये दो नुस्खे आपके बहुत काम आएंगे और हमें उम्मीद है कि इन्हें आजमा कर आपके पैर जल्द कोमल और मुलायम भी होंगे। अगर आपको कोई दूसरा नुस्खा पता हो तो हमें भी कमेंट करके बताएं। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और ब्यूटी से संबंधी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। धन्यवाद।